हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई magnet brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं K12 यानी कि किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम की ऑल सब्जेक्ट्स की बढ़िया वाली पढ़ाई, high quality educational videos free of cost. साथ ही साथ जो हमारे हिंदी मीडियम के बच्चे हैं जो क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड, इन 5 स्टेट बोर्ड्स में पढ़ रहे हैं, वो भी बढ़िया वाली पढ़ाई कर सकते हैं magnet brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर, सो that Hindi medium वाले बच्चे भी पीछे ना रह जाएं। और अगर आपको नोट्स की आवश्यकता है तो आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट करो। आपको क्लास 6 से 12 तक के English medium and Hindi medium all subjects के बहुत बढ़िया वाले नोट्स मिल जाएंगे पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करने के लिए। This side is Zeeshan, your maths mentor. आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आज के बढ़िया वाले सेशन में, जो रहेगा बेटा क्लास 12 का Application of Derivative का जो चैप्टर नंबर 6 है, सबसे पहला पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट जिसका नाम है rate of change of quantities. तो भैया जी हमको rate of change of quantities समझना है आज। आप इसका पहले ले लो स्क्रीनशॉट, क्योंकि ये आपको काम आएगा आपके नोट्स बनाने के, ठीक है। तो बच्चा अब नोट्स वगैरह तो तुम बना लेना, कोई बड़ी बात नहीं है, ये चीज देख लेना, मैं बताऊंगा भी है क्या चीज, सारी चीजें समझना, ठीक है। देखो ये देख लो, ये देख लो, बस दो स्लाइड्स में आपका सेशन कंप्लीट है। ये दो स्लाइड्स आपके नोट बनाने के लिए काफी है, लेकिन मैं जो आपको अभी बता रहा हूं वो ब्लैंक स्लाइड पे पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो अभी अपन चलते हैं ब्लैंक स्लाइड पे, <clears throat> ठीक है सर, ध्यान से सुनना जी सर। अब देखो बात नंबर 1 सर, ये rate of change of quantities जो आपने अभी बताया चैप्टर का सबसे पहला कॉन्सेप्ट, ध्यान से सुनना बेटा जी सर। अपन हेडिंग डालते हैं sir, rate of change of quantities, ठीक है, rate of change of quantities. ध्यान से सुनना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आप भटक जाओगे, भटक जाओगे। अच्छा टॉपिक है और आसान टॉपिक है, सबसे बड़ी बात है आसान है। सबसे पहला टॉपिक है इस पूरे चैप्टर का, इस पूरे चैप्टर का सबसे पहला टॉपिक कह लो, कॉन्सेप्ट कह लो, आपकी मर्जी है बेटा, ठीक है। ये सबसे पहला टॉपिक, पहला कॉन्सेप्ट, कुछ भी कह लो, और आसान है, इतना इजी है बेटा कि समझने में तुम्हें मजा आ जाएगा। अगर तुमने डेरिवेटिव अच्छे से पढ़ लिया, जो चैप्टर नंबर 5 था कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, अगर उस चैप्टर को तुमने अच्छे से पढ़ा है तो तुम्हें यह कॉन्सेप्ट तो बहुत इजी लगेगा, ठीक है। चलो बात नंबर एक सुनना, एग्जाम्पल से शुरू करते हैं बेटा। सपोज मैंने तुमसे कहा कि एक क्वांटिटी अपने पास m है, एक चीज है कुछ m, ठीक है। मैंने कहा एक क्वांटिटी m है, ध्यान से सुनना जी सर। और मैंने कहा कि जो m है ना वो डिपेंड कर रही है किस पे, m is dependent, ध्यान से सुनना सर, m is dependent, ठीक है सर। सर कितनी गंदी राइटिंग लिख रहे हो यार। M is dependent on DEPENDENT, dependent on n। Sir एक क्वांटिटी m है वो n पे डिपेंडेंट कर रही है, n पे डिपेंड कर रही है, ठीक है। और n क्या है, n independent है, है ना। n क्या है भैया, ये इंडिपेंडेंट है, ये आजाद है, ठीक है, ये इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, ठीक है सर। अभी ये इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट से समझ में नहीं आ रहा, अभी समझाऊंगा, don't worry. Independent, ठीक है। तो बात नंबर एक ये है कि इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है, ध्यान से सुनना जी सर। इस स्टेटमेंट का मतलब यह कि अगर n चाहे तो m को बदल सकता है, अगर n चाहे तो m को बदल सकता है। मतलब सर अभी बताता हूं, ध्यान से सुनना जी सर। देखो मैंने कहा कि n में मैंने 2 का मल्टीप्लाई कर दिया, इसका मतलब क्या हुआ सर, n का डबल। आपने n में चेंज किया, n में चेंज हुआ, n ने कहा यार एक काम करता हूं मैं डबल हो जाता हूं। अब n के डबल होने की वजह से m में कुछ तो चेंज आएगा। m में हो सकता m हो जाए भैया, हो सकता है m हो जाए 6 टाइम्स। नहीं समझे, नहीं समझे कि n का डबल होने पर, ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना सर, n क्या हुआ डबल, n के डबल होने की वजह से n ने क्या करा, n double हो गया। n के डबल होने की वजह से जो फर्क पड़ा m के ऊपर वो क्या पड़ा, वो फर्क ये पड़ा सर कि m becomes 6 times, m becomes 6 times, m 6 गुना हो गया। कुछ समझे नहीं समझे कि सर n जो है ना वो इसको नचा रहा है। N ने कहा कि चलो यार एक काम करता हूं मैं हाफ हो जाता हूं, ध्यान से सुनना, एग्जाम्पल देख रहे हैं बस अपन, ठीक है सर। N ने कहा कि सर चलो यार अपन एक काम करते हैं हाफ हो जाते हैं। N ने क्या कहा कि चलो यार हम हाफ हो जाते हैं, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं बस, सीरियसली ऐसा मत लेना कि तो एग्जाम्पल बता रहा हूं बस, ठीक है सर। अब अगर n half हुआ तो m भी फिर चेंज होगा। M तो चेंज होना ही नहीं चाह रहा, लेकिन m कह रहा है अरे यार ये n नाटक कर रहा है बार बार। M कह रहा है कि मालिक है n, n हमारे मालिक हैं, n अगर बढ़ेंगे तो यार हमें भी बढ़ना पड़ेगा, n अगर घटेंगे तो हमें भी घटना पड़ेगा। समझ में आ रही है बात? अगर n बढ़ेगा तो m को भी बढ़ना पड़ेगा, n घटेगा तो m को भी घटना पड़ेगा। इसको कहते हैं डिपेंडेंसी। क्या बोलते हैं? डिपेंडेंसी। और इसको डायरेक्ट डिपेंडेंसी बोलते हैं कि एक क्वांटिटी के बढ़ने की वजह से दूसरी क्वांटिटी भी बढ़ गई, एक क्वांटिटी के घटने की वजह से दूसरी क्वांटिटी भी घट गई। तो सर जी हमें एक चीज समझ में आई कि चेंज ऑफ क्वांटिटीज क्या होता है। चेंज ऑफ क्वांटिटीज क्या होता है ये तो समझ में आ गया कि सर <clears throat> एक क्वांटिटी है n, वो चाहे तो बढ़ जाए, वो चाहे तो घट जाए, लेकिन इसके बढ़ने और इसके घटने की वजह से m उसको भी या तो बढ़ना पड़ेगा या घटना पड़ेगा, m की मर्जी नहीं चलेगी। M बेचारा कह रहा है कि मैं तो गुलाम हूं, मैं तो गुलाम हूं, n कहेंगे कि बढ़ दो तो मैं बढ़ जाऊंगा, n कहेंगे घट जाओ तो मैं घट जाऊंगा। It all depends upon n। तो सर जी हमें समझ में आया कि यहां हो ना हो, हो ना हो, n independent है, m dependent है, ठीक है सर। और एक बात ध्यान रखना बेटा, एक बात ध्यान रखना, rate of change, जब अपन rate of change of quantity की बात करते हैं ना, तो डिपेंडेंसी इंडिपेंडेंसी ये तो अपन को बात करनी ही पड़ेगी। ध्यान से सुनो, अगर मैं इसकी सीधी सीधी डेफिनेशन की बात करूं, छोटी सी डेफिनेशन लिखता हूं, ज्यादा बड़ी डेफिनेशन नहीं लिखूंगा, इसकी छोटी सी डेफिनेशन कर लिखें तो अपन क्या लिखेंगे बेटा, rate of change of quantity, RCQ लिख देता हूं मैं, rate of change of quantity, RCQ means, RCQ means the rate, RCQ means the rate at which, the rate at which, the rate at which M changes, the rate at which M changes, एक क्वांटिटी है M, the rate at which M, the rate at which, अरे भैया M बन जाओ यार, <clears throat> the rate at which quantity M, quantity QUAN, quantity है ये, ठीक है, quantity M changes due to a change in quantity N, due to some change, due to some change, due to some change in quantity N, <clears throat> in quantity N, quantity N में चेंज आने की वजह से क्वांटिटी M को भी चेंज होना पड़ेगा, इसी को बोला जाएगा rate of change of quantity. लेकिन rate of change of quantity का डेरिवेटिव से क्या लेना देना है सर, ये समझाओ जरा। तो आओ समझते हैं, ध्यान से सुनना जी सर। अगर मैं डेरिवेटिव आपको लिखूं dy by dx, dy by dx, तो इसको क्या पढ़ते हैं बेटा, ध्यान से सुनो, इसको पढ़ते हैं y with respect to x। क्या पढ़ते हैं? Y with respect to x, differentiating y with respect to x, ऐसे ही पढ़ते हैं ना, y with <coughs> sorry <coughs> y with respect to x। क्या मतलब है सर इसका? What is the meaning of y with respect to x? Differentiating y with respect to x। इसका यह मतलब है दोस्त कि y change हो रहा है x के हिसाब से, with respect to x, x के रिस्पेक्ट में। इसका क्या मतलब हुआ? Y change होगा, y हो सकता कम हो जाए ज्यादा हो जाए, उससे हमें मतलब नहीं है फिलहाल, हमें बस इतना देखना है कि y change होगा कब, जब x change होगा, ठीक है। अब सुनो ध्यान से सुनना, इसी को बेटा अपन चाहें तो थोड़ा सा चेंज करके लिख सकते हैं। इसी लाइन को m और n को अपन इसमें सेट कर सकते हैं, d ठीक है। चेंज कौन होता है? वाई, वाई चेंज होता है, ठीक है। वाई गुलाम है यहां, वाई स्लेव है यहां, किसका? एक्स का। एक्स आजाद है। देखो इंडिपेंडेंट का मतलब होता है आजाद, डिपेंडेंट का मतलब होता है भाई गुलाम, सिंपल सी बात है, है ना। ये जो कहेगा इसको करना पड़ेगा। अगर ये कहेगा सुन, एम से कहेगा कि बेटा देखो मैं बढ़ रहा हूं, तो एम कहेगा सर मैं भी बढ़ जाऊं, वो कहेगा बढ़ जा भाई तू भी बढ़ जा। अब एन कहेगा कि मैं घट रहा हूं तो इसको भी घटना पड़ेगा, मतलब चेंजेस, इस पे जो फर्क आएगा वो इस पे आएगा। अब जैसे एक कहावत है, जैसे कहावत है, एक कंपनी है, एक कंपनी है, ठीक है, this is a company, ठीक है सर, एक कंपनी है, कोई ब्रांड है, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर। यहां पर ये कंपनी है और ये बहुत सारे इसके एम्प्लॉय हैं। क्या है सर? इसके बहुत सारे एम्प्लॉय हैं। देखो सिंपल सी बात है, अगर मैं कहूं कि कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है एम्प्लॉय का रेवेन्यू, एम्प्लॉय की सैलरीज भी बढ़ेगी। अगर कंपनी का रेवेन्यू बढ़ेगा, कंपनी की कमाई बढ़ेगी, तो एम्प्लॉयज फिर एक आप कह सकते हो एक उम्मीद में बैठते हैं फिर क्या कि यार हमारी कंपनी ने इस साल अच्छा परफॉर्मेंस किया, बढ़िया पैसा कमाया है, अब अपन का अप्रेजल्स लगेगा, अब अपनी पैसे बढ़ेंगे, अपनी सैलरी बढ़ेगी। कंपनी ऊपर जाएगी तो सर ऑब्वियस सी बात है एम्प्लॉइज भी ऊपर जाएंगे, एम्प्लॉइज की सैलरी भी बढ़ेगी, एम्प्लॉइज भी कमाएंगे। लेकिन अगर कंपनी को लॉस हुआ तो फिर एम्प्लॉइज को भी लॉस होगा। तो कौन डिपेंडेंट है किस पर? सर एम्प्लॉइज डिपेंडेंट है कंपनी पर। एम्प्लॉय की ग्रोथ डिपेंड करती है कंपनी की ग्रोथ पे। एम्प्लॉय को मेहनत करनी है कंपनी को ग्रो करने के लिए, क्योंकि कंपनी ग्रो करेगी तो ही एम्प्लॉय ग्रो करेगा। कंपनी अगर नीचे आएगी तो एम्प्लॉय भी नीचे आएगा, सिंपल सी बात है, समझ गए ना। तो इसको कहते हैं डिपेंडेंसी कि सर वाई डिपेंड कर रहा है एक्स पे, वाई एम्प्लॉय हो गया, एक्स कंपनी हो गई, है ना, एम एम्प्लॉय हो गया, एन कंपनी हो गई, समझ रहे हो ना? यस सर। तो इसी को डी अपन क्या कर सकते हैं, एम चेंज हो रहा है ना, हाँ सर, तो D M by D N ये भी लिख सकते हैं कि सर हम क्या लिख सकते हैं, M changes with respect to N, M changes with respect to N, M changes with respect to M। जैसा M में चेंजेस होगा उसी हिसाब से M N में चेंजेस हो जाएगा, ठीक है, ये N आएगा। इतनी बात क्लियर है? जल्दी से बेटा इसको आप बढ़िया तरीके से स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि नेक्स्ट स्लाइड पे अपन चल रहे हैं और नेक्स्ट स्लाइड पे अपन क्या पढ़ेंगे, कुछ और चीजें जानेंगे। 10 मिनट हो गए, 10-15 मिनट और देखते हैं इसको बढ़िया तरीके से, एक आध दो एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, बढ़िया तरीके से जिंदगी जिएंगे अपनी। चलिए सर <clears throat> next please. चलो अब जो rate of change, चेंज तो समझ गए ना कि भैया एक क्वांटिटी के बढ़ने से दूसरी क्वांटिटी या तो बढ़ेगी या घटेगी, मतलब चेंज होगा। एक के बढ़ने से दूसरी बढ़ भी सकती है, दूसरी घट भी सकती है। ऐसा जरूरी नहीं है कि एक अपन ने मान लिया, एक मान के चलो एक क्वांटिटी एक्स है, अब ये अगर बढ़ रही है तो इसके ऊपर डिपेंडेंट जो वाई है ना सर ये भी बढ़ेगा, नहीं जरूरी नहीं है, हर कंडीशन में ऐसा नहीं होता। कभी कभी एक्स के बढ़ने से वाई घट जाएगा, कभी कभी एक्स के घटने से वाई बढ़ जाएगा। एग्जाम्पल दूं, देखो एग्जाम्पल देता हूं, ध्यान से सुनना जी सर।
ध्यान से सुनना, मेरे पास 20,000 रुपए हैं। कितने हैं सर? मेरे पास 20,000 रुपीज है, ठीक है। ध्यान से सुनोगे मजा आएगा, ठीक है सर। मैंने क्या कहा कि सर मैं 5 दिनों के लिए, 5 डेज के लिए, ध्यान से सुनना, 5 नहीं अपन 4 ले लेते हैं। मैंने ले लिया 4 डेज के लिए मैं गोवा घूमने जा रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल 4 डेज के लिए मैं गोवा घूमने जा रहा हूं, तो 4 दिनों के लिए अगर मैं गोवा घूमने जाऊंगा तो मुझे हर दिन का, एक दिन का कितना कितना रुपया पड़ेगा sir? 5,000 rupees per day, 5,000 rupees per day ये खर्चा बैठेगा सर अपना, है ना। अगर मैं कहूं कि मैं गोवा या कहीं भी घूमने जा रहा हूं 20,000 रुपए लेके 5-4 दिनों के लिए, तो अपन को समझ में आ जाएगा कि सर 5,000 रुपए पर डे के हिसाब से खर्चा बैठेगा, क्योंकि पैसा तो भैया 2,000 रुपया ही है, सॉरी 20,000 रुपए ही है, ठीक है। सुनना, ठीक है सर। अब क्या है ना, ध्यान से सुनना, अगर मैंने नंबर ऑफ डेज बढ़ा दिया, ध्यान से सुनो बेटा, ध्यान से सुनो, अगर मैंने कहा मैं 5 दिन घूमना चाहता हूं, मैं 5 दिन घूमना चाहता हूं, मैंने क्या करा, नंबर ऑफ डेज बढ़ा दिए, तो बेटा अब मुझे पर डे का खर्चा अपना कम करना पड़ेगा। भैया बात है, पैसा चलाना 20,000 में ही है, चलाना 20,000 में ही है भैया, 20,000 रुपया ही है हमारे पास। तो अब यहां पर जो खर्चा हमें हर दिन करना है वो 4,000 रुपए से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 4,000 रुपीज पर डे ही होगा। तो अब आप ये देखो कि सर, ध्यान से सुनना कि सर हमने नंबर ऑफ डेज जो 4 लिया था वो हमने सीरे से बढ़ा दिया, हमने एक क्वांटिटी बढ़ा दी, हमने क्या करा, एक क्वांटिटी बढ़ा दी। देखो खर्चा जो है ना वो इस पे डिपेंडेंट है, जो खर्चा है ना वो इस पे डिपेंड करता है कि सर आप जितने दिन रहोगे खर्चा उस हिसाब से ऊपर नीचे होता रहेगा। तो अपन ने क्या करा, नंबर ऑफ डेज को बढ़ाया। अपन ने क्या बढ़ाया सर, नंबर ऑफ डेज को इंक्रीज किया, नंबर ऑफ डेज को हमने बढ़ा दिया, और इसके बढ़ने की वजह से एक्सपेंडिचर पर डे, या आप कह सकते हो स्पेंड पर डे, एक्सपेंडिचर ही लिखो, एक्सपेंस पर डे, अपन ने इसका लिखा expense per day. Number of days मैंने बढ़ाए कि मैं तो गोवा में 5 दिन रुकूंगा, 4 नहीं, मेरा 5 दिन का प्लान है, पैसे उतना ही है, 20,000 रुपए ही है। तो नंबर ऑफ डेज बढ़ने की वजह से अब जो पर डे खर्चा मैं 5,000 रुपए कर सकता था, अब मुझे वो थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, 4,000 रुपए पर डे पर आ गया मेरा खर्चा। मतलब नंबर ऑफ डेज अगर अप गए, नंबर ऑफ डेज अगर अप गए तो खर्चा पर डे मुझे डाउन ले जाना पड़ेगा। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही है बात? यस और नो, है ना? तो ये क्या हुआ सर, ये इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, ये इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, किसी पे डिपेंड नहीं कर रही है। ये नंबर ऑफ डेज बढ़ा दो या घटा दो, लेकिन ना इसके बढ़ने और घटने की वजह से इस पे चेंजेस आएंगे कि सर अगर मैं मान के चलो 10 दिन कर दूं, यार मैं तो 10 दिन रुकूंगा, मैं तो 10 डेज रुकूंगा। तो देखो 10 डेज ये तो मैंने चेंज कर दिया अपनी मर्जी से, अब इसके चेंज होने की वजह से नंबर ऑफ डेज मैंने 10 कर दिया, 4 था मैंने 10 कर दिया। अब नंबर ऑफ डेज 10 होने की वजह से बेटा खर्चा जो है ना, जो खर्चा है वो पड़ेगा अपन को 2000 रुपए पर डे। अब 2000 रुपए पर डे के हिसाब से हमें खर्च करना पड़ेगा, ये ध्यान रखो, समझ रहे हो ना। नंबर ऑफ डेज मैं ऊपर ले जा रहा हूं कि यार मैं तो गोवा में 4 दिन तो कम है यार, 10 दिन रुकूंगा, तो 10 दिन रुकोगे तो भाई 20,000 रुपए लेकर जा रहे हो तो 2000 रुपए पर डे देना पड़ेगा फिर तुम्हें, है ना। तो यहां पर नंबर ऑफ डेज मैं हाई ले गया और एक्सपेंसेस मुझे फिर कम करने पड़ेंगे पर डे, पर डे जो खर्चा है वो कम करना पड़ेगा फिर कि यार ज्यादा खर्च नहीं करो, 10 दिन रुकना है, 10 दिन अपन को यहां पर काटने हैं, 10 दिन घूमना है। बात समझ में आ रही? तो ऐसे केसेस भी होते कई बार कि भैया एक क्वांटिटी के ऊपर जाने की वजह से जो दूसरी क्वांटिटी उस पर डिपेंड करती है वो कभी-कभी नीचे भी चली जाती है। तो यहां पर अपन टाइप्स पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे बेटा? टाइप्स। किसके? Rate of change of quantities के टाइप्स पढ़ेंगे, ठीक है। डन सर, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। दो टाइप्स आपको आने चाहिए, तीसरा टाइप भी बता दूंगा, ऑल्दो वो अभी ज्यादा यूज में नहीं है, ज्यादा क्या होगा ही नहीं मेरे हिसाब से तो वो, ठीक है। पहला, सबसे पहला ध्यान से सुनो, सबसे पहला क्या सर, ध्यान से सुनना जी सर। यहां पर मैंने लिखा इंडिपेंडेंट क्वांटिटी, इंडिपेंडेंट, ठीक है, ये इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, ठीक है सर, और ये डिपेंडेंट क्वांटिटी है, ये है डिपेंडेंट, ठीक है, डन सर। एक डिपेंडेंट क्वांटिटी का सेगमेंट बना लिया। अब मैंने कहा, ध्यान से सुनना बेटा जी सर, मैंने कहा कि एक मेरे पास इंडिपेंडेंट मतलब आजाद, एन एक ऐसी चीज है जो इंडिपेंडेंट है, किसी पे डिपेंड नहीं कर रही, ठीक है, और एम जो है वो डिपेंडेंट है, काहे पे डिपेंडेंट है? एम डिपेंड करता है एन पे, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर। अगर कंडीशन सुन लो बेटा, अगर एन के अप जाने की वजह से, एन के अप जाने की वजह से एम भी अप जाएगा, ध्यान से सुन लो बेटा जी सर, एम के ऊपर जाने की वजह से एम भी, एन मतलब एन मान के चलो कुछ है, नंबर ऑफ डेज है कि सर नंबर ऑफ डेज अगर 10 से 20 कर दिए तो एक्सपेंसेस भी 10,000 से 20,000 हो जाए, बढ़ जाए। भाई कोई चीज ये इंडिपेंडेंट है, एन बढ़ गया और एन के बढ़ने की वजह से एम भी बढ़ गया, तो सर ये क्या होता है, इसको बोलते हैं डायरेक्ट डिपेंडेंसी। क्या बोलते हैं बेटा? Direct dependency. क्या बोलते हैं दोस्त? डायरेक्ट डिपेंडेंसी, ठीक है। और मेरे प्यारे बच्चे डायरेक्ट डिपेंडेंसी में जो rate of change होता है उसको हम पॉजिटिव बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त? हम बोलते हैं positive rate of change. Therefore positive Positive rate of change of quantity. तो rate of change क्या होगा? पॉजिटिव। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? Yes sir. तो इसको कैसे अपन शो कर सकते हैं? We can show it by a normal सी चीज which is d by d, जैसे हमने डेरिवेटिव से दिखाना है, ठीक है। अब चेंज कौन हो रहा है, डिपेंडेंट कौन है? जो डिपेंडेंट होता है, याद रखो बड़े बड़े शब्दों में लिख लो, जो डिपेंडेंट होगा वो ऊपर लिखा जाएगा। बताओ ये डिपेंडेंट है कि ये? सर ये m dependent है, m बढ़ेगा घटेगा इसके हिसाब से, तो जो m है वो ऊपर आएगा बेटा, dm ऊपर आएगा। इंडिपेंडेंट कौन है? सर इंडिपेंडेंट ये है, ये इस पे डिपेंड नहीं करता, ये आजाद है, ये बढ़ना चाहे बढ़ जाए, ये घटना चाहे घट जाए, लेकिन इसके बढ़ने की वजह से इसमें चेंजेस आएंगे, इसके घटने की वजह से इसमें चेंजेस आएंगे। तो अगर n के बढ़ने पर m बढ़ जाए, ठीक है, m के बढ़ने पर m बढ़ जाए, <clears throat> या फिर ध्यान से सुन लो, या फिर n के घटने पर, या फिर n के घटने पर m भी घट जाए। सर n बढ़ रहा तो m भी बढ़ गया, n के घटाने की वजह से m भी घट गया, इसको बोला जाता है डायरेक्ट डिपेंडेंसी। और यहां पर पॉजिटिव rate of change होता है। rate of change क्या होता है? पॉजिटिव, यानी dm, m change हो रहा है किसके हिसाब से? n के हिसाब से। dn, dm by dn क्या होगा बेटा? Will be positive. ये चेंज क्या होगा? पॉजिटिव। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। तो सर ये तो एक बात हो गई, ठीक है, डन सर, ये पॉजिटिव हो गया, डन, बिल्कुल डन सर। आगे देखते हैं सेकंड, ध्यान से सुनना जी सर, सेकंड देखते हैं। चलो तो सर अब अपन ने हेडिंग डाली सेकंड, ठीक है, ओके। यहां लिखेंगे इंडिपेंडेंट क्वांटिटी, इंडिपेंडेंट, ठीक है सर, इंडिपेंडेंट क्वांटिटी, और सर आगे लिखेंगे डिपेंडेंट क्वांटिटी, ठीक है, डन सर, डिपेंडेंट क्वांटिटी। अब सर यहां देखना, यहां देखना, हमने माना कि इंडिपेंडेंट क्वांटिटी n है, ये किसी पे डिपेंड नहीं करती, ये बढ़ना चाहे घटना चाहे घट, लेकिन हाँ इसके बढ़ने की वजह से m पर फर्क होगा, इसके घटने की वजह से, इसके घटने की वजह से m पर फर्क पड़ेगा, है ना, m को बढ़ना या घटना पड़ेगा इसकी वजह से, ठीक है, डन सर। अब समझना, बात को समझना जी सर, कंडीशन है कि अगर हमने n की वैल्यू को बढ़ाया, दूसरे कलर से लिखता हूं, ध्यान से सुनना, m की वैल्यू, m नहीं n, n की वैल्यू को अगर हमने ग्रो किया, ग्रो मतलब ले गए, ग्रीन कलर से बना रहा हूं, अगर हमने इसको ग्रो कर दिया, बढ़ा दिया, और इसकी वैल्यू बढ़ने की वजह से m की वैल्यू कम हो जाए, समझ रहे हो? Yes sir. या फिर n की वैल्यू घटा दी हमने, N की वैल्यू घटा दी, पर्पल कलर को देखना, एन की वैल्यू अगर कम कर दी और उसकी कम करने की वजह से एम की वैल्यू ग्रो कर जाए, तो इसको बोलते हैं उल्टा। इसको क्या बोलते हैं बेटा? उल्टा ही हो गया बिल्कुल केस। उल्टा मतलब मैं फिर से बता रहा हूं, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। सर एन की वैल्यू ग्रीन कलर के सिग्नल से हमने देखा कि एन की वैल्यू अप गई, तो इसकी वैल्यू के अप जाने की वजह से एम की वैल्यू डाउन चली गई। ग्रीन से ग्रीन देखो बस, आप पर्पल पर्पल मत देखना। तो सर एन की वैल्यू ऊपर जाने की वजह से एम की वैल्यू डाउन चली गई। यार एन ऊपर जा रहा, एम की वैल्यू गिर गई, या उल्टा हो गया, एन की वैल्यू गिर गई, एन की वैल्यू अपन ने कम कर दी और एन की वैल्यू कम करने की वजह से एम की वैल्यू ग्रो कर गई। तो भैया एन नीचे जा रहा, एम ऊपर जा रहा, एन के नीचे जाने की वजह से एम ग्रो कर रहा है, तो इसको बोलेंगे बेटा इनडायरेक्ट या इनवर्स डिपेंडेंसी। ठीक है, क्या बोलेंगे? इनडायरेक्ट या इनवर्स डिपेंडेंसी। क्या बोलेंगे दोस्त? इनवर्स या इनडायरेक्ट डिपेंडेंसी, इनवर्स डिपेंडेंसी। ठीक है, इनवर्सली डिपेंडेंट, इनवर्स डिपेंडेंसी या इनडायरेक्ट डिपेंडेंसी भी बोल सकते हैं। ठीक है, क्लियर है? हाँ सर। और ऐसे केस में बेटा ध्यान रखना, ऐसे केस में जो rate of change होता है वो नेगेटिव होता है। क्या होता है सर? Rate of change होता है सर, ये नेगेटिव होता है। So rate of change is negative, ठीक है, is negative. Clear है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर। इसी को अगर हमें डेरिवेटिव में शो करना हो तो डेरिवेटिव में कैसे शो करेंगे सर? ऐसे, सिंपल है sir, d by d। Sir dependent, मैं फिर बोल रहा हूं डिपेंडेंट ऊपर आता है। कौन डिपेंडेंट है? एम। एम डिपेंड करता है, एम की नहीं चलती है, एम एन के हिसाब से काम करता है, तो ऊपर आएगा। कौन किसके रिस्पेक्ट में काम हो रहा, किसके हिसाब से काम हो रहा, इंडिपेंडेंट कौन है सर? एन, तो एन नीचे आएगा। और बेटा ये क्या आएगा यहां? ये नेगेटिव आएगा। क्या आएगा दोस्त? ये नेगेटिव होगा। क्लियर है? तो ये दो केसेस है। तीसरा केस जो एक्चुअली है नहीं है वो आप देख लेना, मैं तो बता दे रहा हूं, ओरली डिस्कस कर लेता हूं कि बेटा तीसरा केस एक ऐसा केस है, ध्यान से सुनना, जिसमें एन के बढ़ने पर एम में कोई फर्क नहीं पड़ता, एन के घटने पर एम में कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब ध्यान से सुनो, तीसरा केस है कि एन ग्रो किया, एम वही है, इसने ना ग्रो किया ना नीचे गया, ना ये ऊपर गया ना ये नीचे गया, ठीक है। एन डाउनफॉल हुआ एन का, एन की वैल्यू हमने कम कर दी, एम अभी भी वही है, तो इसको बोलते हैं बेटा क्या, इसको बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं कांस्टेंट डिपेंडेंसी। क्या बोलते हैं? कांस्टेंट डिपेंडेंसी, मतलब ये डिपेंड m जो है ना हिल ही नहीं रहा है। m n की वैल्यू ऊपर या n की वैल्यू नीचे जाने पर सेट है भाई, m को फर्क ही नहीं पड़ रहा है, m को फर्क ही नहीं पड़ रहा है, m for monkey, ये फर्क ही नहीं पड़ रहा, ये कहीं नहीं जा रहा। तो ऐसे में बेटा rate of change ना पॉजिटिव होगा ना नेगेटिव, यहां rate of change जीरो होगा। dm by dn is equal to 0 माना जाएगा। इस केस को लिखवाया नहीं जाता, बस ओरली डिस्कस कर लेंगे अपन, ठीक है। इतनी बात समझ में आई? Yes sir. अब हम देखेंगे बेटा कुछ एग्जाम्पल्स और उन एग्जाम्पल्स की मदद से we will see how we can apply this concept into our questions, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, अपन कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। चलो भाई अब देखते हैं हम कुछ एग्जाम्पल्स और उनकी प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि अगर हम एग्जाम्पल्स देख लेंगे, समझ लेंगे तो सच्ची बोल रहा हूं मजा आ जाएगा आपको देखना। तो कौन सा कलर ले लूं यार, पिंकी पिंकी नहीं, पर्पल ले लेता हूं, ठीक है। देखो ये एग्जाम्पल आप कह सकते हो स्टेज 1, मतलब लेवल 1 का एग्जाम्पल है, बहुत आसान है। ये स्टेज 2 या लेवल 2 का कह सकते हो, ये भी इजी है, आसान रहेगा, समझते हैं। क्योंकि अगर आपने ये दोनों समझ लिए तो बिलीव मी आप एग्जाम्पल्स, एक्सरसाइज सब फोड़ने के लायक बन जाओगे मस्त तरीके से। चलो आ देखते हैं, ठीक है सर। सबसे पहली चीज ध्यान से सुनना। अरे यार ग्रीन सेलेक्ट क्यों होता है मुझसे हमेशा, पर्पल, ठीक है। Find rate of change of area, ध्यान से सुनो, rate of change of area, क्या चेंज हो रहा है? Area with respect to radius, radius के हिसाब से, सुन लो ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट और सेकंड ये दोनों आराम से समझाऊंगा बिल्कुल। हमें समझ में आ गई कि भैया एरिया चेंज हो रहा है, एरिया चेंज हो रहा है सर, ठीक है, एरिया चेंज हो रहा है किसके हिसाब से? With respect to, with respect to का मतलब होता है इसके हिसाब से, विद रिस्पेक्ट टू रेडियस। तो भैया एरिया किसके हिसाब से चल रहा है? रेडियस के हिसाब से। तो रेडियस क्या हो गया भैया? ये राजा हो गया, ये क्या हो गया है? राजा हो गया, ये किंग हो गया, ठीक है। मतलब ये इंडिपेंडेंट है, समझ में आ गई बात? यस सर, ये इंडिपेंडेंट है। ओके सर, अब ये इंडिपेंडेंट है तो ये डिपेंडेंट है, ये प्रजा हो गई, ये राजा हो गया तो ये प्रजा हो गई, और प्रजा को बेटा राजा के हिसाब से ऊपर नीचे होना पड़ता है, खिंचना पड़ता है, चलना पड़ता है। तो हम समझ गए सर, हम समझ गए कि आर जो है वो इंडिपेंडेंट है, एरिया जो है वो डिपेंडेंट है। सबसे पहले आपको यही पहचानना जरूरी है कि क्या डिपेंडेंट है और क्या इंडिपेंडेंट है। तो ये डिपेंडेंट है, क्या है sir? This is dependent, ठीक है, ये डिपेंडेंट क्वांटिटी है, ठीक है सर जी, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, क्योंकि एरिया किसके हिसाब से चेंज हो रहा है भैया? रेडियस के हिसाब से। भाई सर्किल की बात हो रही है, अगर मैं आपको सर्किल बनाऊं, ये सर्किल बनाया, ठीक है, तो आप सबसे पहले सर्किल में क्या पूछते हो कि सर रेडियस कितना है, यही तो पूछते हो ना। हाँ, तो मैंने कहा कि रेडियस हमारा फॉर एग्जाम्पल 3 सेंटीमीटर है, ऐसे ही बोल दिया मैंने 3 सेंटीमीटर है। तो अब रेडियस के हिसाब से एरिया निकालोगे। एरिया जो है वो रेडियस के हिसाब से निकलेगा, सरकमफेरेंस जो है वो रेडियस के हिसाब से निकलेगा। तो एरिया, सरकमफेरेंस, ये सब किस पे डिपेंड करते हैं? रेडियस पे। तो रेडियस तो राजा हो गया ना, रेडियस तो डिपेंडेंट ही नहीं है किसी पे, रेडियस तो इंडिपेंडेंट है। तो रेडियस के हिसाब से एरिया निकाला जाएगा। तो हम समझ गए कि रेडियस इंडिपेंडेंट है और एरिया डिपेंडेंट, ठीक है। तो इसकी जगह लिख लिया अपन ने, ये इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट मतलब फ्री क्वांटिटी, ठीक है। तो अगर हम इसको ध्यान से सुनो, अगर हम इसको डेरिवेटिव के फॉर्मेट में लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे सर? डी बाई डी, ध्यान से सुनना, डी बाई डी, ठीक है। हमें एरिया डिपेंडेंट, डिपेंडेंट को हम ऊपर रखते हैं, ध्यान रखना, जो इंडिपेंडेंट होता है उसको नीचे रखते हैं। बेटा अपन को ये निकालना है, Find the rate of change of area, rate of change of area with respect to radius. नीचे आ गया रेडियस, हमें ये निकालना है। This is our question, हमें ये कैलकुलेट करना है। समझ लो बेटा, बहुत तसल्ली से समझा रहा हूं तुमको, ठीक है। Done sir. With respect to r चल रहा है, विद रिस्पेक्ट टू एक्स नहीं, dy upon dx नहीं चल रहा है यहाँ, ठीक है। Done sir, okay. अब हमसे बोला गया कि रेडियस आपको दी गई है, रेडियस is 5 centimetre, इसका काम अपन लास्ट में लेंगे, ठीक है। डन। सुनो, एरिया की बात हो रही है, हमें d upon d r निकालना है। एरिया की बात हो रही, हमें पता होगा सर एरिया का फॉर्मूला क्या है sir, area of circle. Sir हमने लिखा यहां एरिया ऑफ सर्किल, बात सर्किल की हो रही है, देख लेना बेटा। एरिया ऑफ सर्किल क्या होता है सर? एरिया ऑफ सर्किल होता है पाई आर स्क्वायर, है ना। एरिया ऑफ सर्किल अपन ब्रैकेट में लिख लेते हैं ए, और सर ये है pi r square. Done. Sir मुझे डी ए चाहिए, तो यार ए जो अपन ने लिखा, जो अपन के पास ये आ गया a is equal to pi r square, इसका आपको क्या करना पड़ेगा? डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, क्योंकि d A upon d r चाहिए। ध्यान से सुनना बेटा जी सर। तो अपन क्या लिखेंगे? अपन लिखेंगे डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू, भैया नीचे क्या चाहिए? नीचे भाई डिफरेंशिएट करेंगे तो ए तो डी ए बन जाएगा, अपॉन डी किसके रिस्पेक्ट में सर? Are यानी रेडियस के रिस्पेक्ट में चाहिए, d A upon d r चाहिए। तो सर जी ये ए में डी तो लग जाएगा, with respect to radius r, with respect to radius r, r के रिस्पेक्ट में हमें करना है, ठीक है। यहां लिख देना बेटा, यहां एक चीज और लिख देना, क्या लिखनी है सर? एक चीज और लिख देना, let r be radius, a be area, ये आपको लिखना पड़ेगा ध्यान से, ठीक है। डन सर, यहां लिख देते हैं अपन, let a is for area of a circle, यहां लिख देना a is for area of a circle, r is for radius of a circle, r denotes a radius of a circle. ये पूरा लिखना पड़ेगा दोस्त, ठीक है, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, मार्क्स कटने की संभावना है फिर। तो आप जरा इस चीज पे ध्यान देना कि ये डिनोशंस लिख लेना, ठीक है। डन सर, बस खत्म, अब तो हो गया सॉल्व। कैसे हो गया सर? देखो, जैसे ही हमने differentiating with respect to r लिखा तो ए हो जाएगा बेटा d A upon d r, d r आएगा क्योंकि आर के रिस्पेक्ट में है, is equal to ये क्या हो जाएगा डी अपॉन डी आर और पाई आर स्क्वायर.
डन है? हाँ सर डन। पाई तो बेटा कांस्टेंट है, अपन ने पढ़ा है ना, डेरिवेटिव निकालना आते हैं ना कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी में। पाई पीछे चला जाएगा, पाई बेटा पीछे चला जाएगा, पाई कहां चला जाएगा सर? पीछे, तो पाई यहां आ जाएगा d by d r of r square. तो आर स्क्वायर आपको पता ही है, d by d x of x, d by d x of x की पावर n क्या होता है सर? n x की पावर n minus 1। ये d by D R है, d by D R है, r की पावर n है, तो ये आर एन, ध्यान से सुनना, एन आर की पावर n minus 1 हो जाएगा, यानी 2r की पावर 2 माइनस 1, तो ये आ जाएगा बेटा पाई इंटू 2r। क्या आ जाएगा ये d by d r of r square आ जाएगा 2r। अभी अपन ने स्क्वायर का किया, 2 का किया, अब आर का करेंगे। आर बोले तो सर अब अपन इसके आगे करेंगे d r by d r. भाई आर का भी तो अभी तो स्क्वायर का किया ना, अभी तो पावर एन का किया आपने, अब फिर आप डी आर, आर का भी तो करोगे, d r by d r, और d r by d r sir cut जाएगा, 1 आ जाएगा, तो बेसिकली हम आ गया 2 पाई आर. कितना आ गया सर? 2 पाई आर. ये आंसर नहीं आया अभी। D A by D R की वैल्यू आ गई 2 पाई आर. क्या आ गई दोस्त? D A by D R की वैल्यू आ गई 2 पाई आर. एक सेकंड थोड़ा छोटा कर लें इसको ताकि स्पेस बन जाए अपने पास थोड़ा, ठीक है। D A by D R की वैल्यू आ गई 2 पाई are. Sir जी इसको साइड में करो। पहला क्वेश्चन हमेशा ध्यान रखना, किसी भी एक्सरसाइज किसी भी चैप्टर का करो, कोई भी एग्जाम्पल कुछ भी करो, हमेशा स्लो करना चाहिए, हमेशा जितना स्लो कर सकते हो उतना स्लो, क्योंकि सर इस पूरे पूरे क्वेश्चन से, इस पूरे पूरे एक्सप्लेनेशन से हमारा बेस बन रहा है। हमारा क्या बन रहा है बेटा? बेस, चैप्टर का बेस बन रहा है। तो हमें समझ में आ गया सर कि D A by D R क्या आया बेटा, D A by D R हमारा यहां आ गया 2 पाई are, 2 pi are. अब हमें दिया गया था r is equal to 5, तो अपन क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे therefore d A by D R, ध्यान से सुनना, d A by D R, ऐसा छोटा सा अपन एक ब्लैंक, ये लंबी सी लाइन खींचेंगे, ब्रैकेट लगाएंगे इस टाइप का, और नीचे यहां क्या लिखेंगे सर, यहां क्या लिखेंगे, r is equal to, r is equal to sir कितना दिया है, r 5 दिया, r is equal to 5, फिर इक्वल लगाएंगे 2 पाई, 2 पाई r की जगह बेटा 5 लिख देंगे, 5 2 10, आंसर आ गया बेटा कितना, आंसर आ गया 10 pi. So we have our answer 10 pi. अब कई बच्चे 10 पाई लिख देंगे बस, नहीं 10 पाई नहीं भाई, क्या है ऊपर एरिया, एरिया कैसे लिखते हैं, सेंटीमीटर स्क्वायर में। नीचे क्या है बेटा आर, रेडियस, रेडियस किस में लिखते हैं, सेंटीमीटर में, तो नीचे सेंटीमीटर। लो भाई, मतलब 10 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर, मतलब एक सेंटीमीटर रेडियस जो एरिया में चेंज लाएगा वो लाएगा 10 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आंसर है, काट मत देना सेंटीमीटर से सेंटीमीटर, गलती मत कर देना। तो ये अपना आंसर हो गया फर्स्ट पार्ट का। जल्दी से देख लो, we are done with this, और फिर चलते हैं अपन सेकंड पार्ट की तरफ। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब चलते हैं बेटा सेकंड, अब ये सेकंड वाला एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। इसको इरेज कर दें सर। <clears throat> अब सेकंड एग्जाम्पल देखना, ये भी बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, हल्के में नहीं लेना, ठीक है, हल्के में नहीं लेना इसको, समझ लो फिर खूब हल्के में ले लेना, समझ लो फिर खूब हल्के में ले लेना, फिर तो तुम बिल्कुल चिंदी चिंदी समझ लेना इस क्वेश्चन को, ठीक है। डन सर, ब्लू से करते हैं, चलो क्वेश्चन समझना। Find the rate of change of area of a circle with respect to the when rate of change, find the area, okay, find the rate of change of area. हमें rate of change of area निकालना है, मतलब ध्यान से सुनना जी सर, हमें एरिया, बिल्कुल यही चीज बनेगी, एरिया निकालना है हमें, ठीक है सर, ठीक है, एरिया निकालना है, rate of change of area निकालना है, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। कब? Of a circle when rate of change of radius with respect to time. ये देखो भैया, ये देखो, ये देखो, ये देखो, विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ध्यान से सुनना, rate of change of area निकालना है, rate of change of area निकालना है, ठीक है सर, ऑब्वियस सी बात है, हमें rate of change of area निकालना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। बेटा बस यहां एक चेंज कर लेना, find the rate of change of area with respect to time, यहां भी लिखना है आपको विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है, बस इतना सा चेंज कर लो, विद रिस्पेक्ट टू टाइम आप इतना सा चेंज और कर लो थोड़ा सा, ठीक है, इसको यहां लिख दो, ठीक है, थोड़ी सी चीज अपन को चेंज करनी है, area with respect to WR, अरे यार इसको शॉर्ट में लिख दो ना, with respect to time, with respect to time, ठीक है, ये ध्यान रखना जरा, with respect to time of a circle. इसको एक सेकंड, इसको जरा अपन यहां लिख देते हैं सर, ठीक है, बैलेंसिंग is very important, ठीक है, डन, अब सही है, ठीक है, now it is much better. चलो तो सर यहां पर हमें find the rate of change of area with respect to time, मतलब एरिया में चेंज आ रहा है किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के, तो यहां हमने लिख दिया सर टाइम के रिस्पेक्ट में, ठीक है, ठीक है, टाइम के रिस्पेक्ट में, विद रिस्पेक्ट टू टाइम, इसका मतलब होता है बेटा कि टाइम राजा है, टाइम के हिसाब से हमें चलना है। किसके हिसाब से चलना है बेटा, टाइम के हिसाब से। तो हम समझ गए ये इंडिपेंडेंट है, ये आजाद है, ये क्या है सर, इंडिपेंडेंट, और ये क्या है सर, डिपेंडेंट। क्या है बेटा, डिपेंडेंट। सबसे पहले आपको यही पता करना होता है। तो हम समझ गए सर कि यहां जो बात हो रही है ना वो एरिया की डिपेंडेंसी की बात हो रही। अब अगर मैं d by D लिखूं तो जो डिपेंड होता है बेटा वो ऊपर लिखा जाता है, और जो इंडिपेंडेंट होता है जिसके हिसाब से, जिसके रिस्पेक्ट में काम करा जाता है, वो हमें नीचे लिखना पड़ता है। तो टी लिख दिया, तो हम समझ गए एरिया को किससे रिप्रेजेंट किया अपन ने, let A represents area of a circle, ठीक है, डन सर, और T represent time, T represents time, done, yes sir. चलो तो सर जी ये अपन ने लिख दिया, ठीक है भैया, हो गया। आगे बढ़ते हैं।
ग्रीन कलर ले लो, ठीक है, ठीक है। तो ये हमें निकालना है बेटा dA by dt, find the rate of change of area with respect to time, ठीक है। दिया क्या है, कुछ दिया भी है यहां, ठीक है। When rate of change of radius, rate of change of radius, rate of change समझना, rate of change of radius, radius का चेंज बताया गया है, आर लिख दिया मैंने ऊपर, ठीक है, r with respect to time, time के रिस्पेक्ट में, समझ रहे हो ना। रेट ऑफ चेंज, जैसे ही rate of change of radius, radius का तो आर ऊपर आ जाएगा, किसके हिसाब से, with respect to time, time नीचे आ जाएगा। ये हमें दिया गया है क्या सर, 3 सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो बेटा हम समझ गए ये हमको क्या है, ये हमको गिवन है, है ना। तो हमने यहां पर हाल के हाल लिखा गिवन, इसको थोड़ा आगे लिख देते हैं, ठीक है सर, और यहां लिखते हैं sir this is given to us, ठीक है, कोई दिक्कत नो सर, ये अपन को गिवन है, ठीक है। ये हमें निकालना है सर जी, ठीक है, this is the question, dA by dt निकालो, ठीक है sir, and this is given to us, ठीक है, डन, बिल्कुल done sir, this is given to us, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। अब समझना, यहां पर एक चीज गिवन है हमें, एक चीज ये गिवन है और ये निकालना है। बहुत आंसर, बहुत इजी है आंसर, अभी बताता हूं, देखो क्या होगा, ध्यान से सुनना। एरिया हमें पता है, एरिया ऑफ सर्किल क्या होता है बेटा, area of circle A is equal to बेटा पाई आर स्क्वायर, पक्की बात है, हाँ सर। हमें एरिया ए के नीचे dt चाहिए, टी के हिसाब से करना है। यहां एरिया के नीचे हमें, एरिया के नीचे क्या चाहिए था, आर, डी आर, तो रेडियस के हिसाब से हमने रेडियस के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया। यहां अपॉन में टाइम, हमें rate of change of area निकालना था, तो डी ए ऊपर आया विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो टी नीचे आया, dt नीचे आया। तो बेटा इसको अपन क्या करेंगे, इसको अपन डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो अपन ने लिखा differentiating with respect to time, यानी टी। तो ये क्या होगा, A will become dA, A will become dA, क्योंकि डिफरेंशिएट कर रहे हैं d by dt, भाई d by dt यहां लग जाएगा और सर d by dt यहां लग जाएगा, d by dt यहां, तो यहां आएगा पाई आर स्क्वायर, इसके पीछे d by dt A, तो इसके पीछे d by dt। ये हो गया dA by dt जो हमें निकालना है, ठीक है, dA by dt जो हमें निकालना है। अब इसको डिफरेंशिएट करते हैं सर, कैसे करेंगे, सिंपल है, पाई तो एक भाई कोएफिशिएंट है, कांस्टेंट चीज है, तो पीछे आ जाएगी, तो ये पीछे आ जाएगा पाई, और ये बनेगा बेटा d by dt of r square, ठीक है, ऑफ are square. अब ये क्या हो जाएगा 2r, भाई ये तो आपको पता है ना, d by dt of x की पावर n, ये क्या हो जाएगा, ये 2r हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा 2r। लेकिन साथ ही साथ एक चीज और याद रखो, क्या सर, ये पाई इंटू 2r तो हो जाएगा, ये सबको पता है कैसे होगा 2r। अगर डिफरेंशिएशन नहीं आता, डेरिवेटिव नहीं निकालना आता है, तो फिर आपका ये चैप्टर नहीं हो पा रहा फिर।
है ना। अपन ने पावर 2 का करा बेटा, तो ये 2r आ गया। अब r का करेंगे, मतलब इसी के आगे r का करेंगे d by d t of r, d by d t of r, ये r का भी होगा अभी, अभी तो सिर्फ पावर का, d by d t of r square होगा 2r, फिर d by d t of r होगा dr by d t, ठीक है। और इसकी वैल्यू हमें पता है बेटा कहां है, ये है dr by d t 3 centimetre per second. तो इसको अपन मार्क कर सकते हैं बेटा, mark it as equation number 1। तो यहां वैल्यू आएगी इक्वेशन नंबर 1 की मदद से बेटा। तो हम क्या लिखेंगे सर, यहां लिखेंगे पाई इंटू 2r into, इसकी जगह dr by D T कितना दिया है 3, तो सर यहां 3 लिखेंगे, 3 2 6 पाई r, कितना है बेटा 6 पाई r। अभी ये 6 पाई r हमारा आंसर नहीं आया क्योंकि हमें निकालना है रेडियस 5 पर, हमें दिया गया है रेडियस 5 सेंटीमीटर पर, आप अपना क्वेश्चन का आंसर दो। तो सर क्या करेंगे बेटा, यहां क्या करेंगे, इसको रुक जाओ जरा आगे बढ़ा लेते हैं इसको, ठीक है, इसको ऐसे यहां लिख देते हैं, ठीक है डन। ध्यान से सुनना बेटा, जी सर, इसको ये लिख दिया, आगे चलते हैं सर। यहां पर अपन को ध्यान से सुनना, d A by D T की वैल्यू तो आ गई, d A by D T की वैल्यू तो आ गई, क्या आई sir, d A by D T की वैल्यू आ गई 6 पाई आर, ठीक है। लेकिन d A by D T की वैल्यू हमें R5 पर निकालना है, तो हम समझ गए यहां क्या लिखना पड़ेगा, d A by D T, फिर हमें ब्लॉक बनाना पड़ेगा और नीचे लिखना पड़ेगा r is equal to कितना दिया बेटा 5, r is equal to 5 पे निकालो तो R5 रख दो यहां, 6 पाई इंटू 5, 6 5 30, 30 पाई, सिर्फ 30 पाई मत लिखना। यहां देखो एरिया, तो एरिया होगा बेटा हमारा सेंटीमीटर स्क्वायर में, ठीक है सर, अपॉन टाइम, टाइम होगा बेटा हमारा सेकंड में, तो अपॉन सेकंड लिखा। इससे ये मतलब पता चला कि एक सेकंड टाइम अगर एक सेकंड चेंज हुआ तो area 30 pi centimetre square change हो जाएगा। This is your answer. तो इन दोनों क्वेश्चंस को करना अगर आप सीख गए तो आप rate of change निकालना बिल्कुल अच्छी तरह से सीख गए हो, ठीक है। सेशन को समाप्त करते हैं बेटा, क्योंकि हमारा सेशन यहीं तक का था। और एक बात ध्यान रखना, कुछ बेसिक फॉर्मूलाज यूज होंगे, जैसे रेक्टेंगल का एरिया, रेक्टेंगल का पैरामीटर, सर्किल का एरिया, सर्किल का पैरामीटर, ठीक है, पैरामीटर मतलब सरकमफ्रेंस, और कोन और ट्रेपेजियम, रोम्बस, ठीक है, स्फीयर, ये सारी चीजों के फॉर्मूले आपके यूज होंगे जो क्लास 9th और 10th में आपने पढ़ रखे हैं surface area and volume chapter में। तो भैया जैसे volume of cube, volume of cube, ये सारी चीजें यूज होंगी। सेशन को यही समाप्त करते हैं, उन सारे फॉर्मूलों को रेडी रखना पढ़ के, जैसे जैसे आते जाएंगे मैं आपको बताता जाऊंगा। बढ़िया लगा हो तो सेशन को लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। ऐसे ही magnet brains पर बने रहिए, क्योंकि magnet brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost high quality educational videos of K12, यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक की बढ़िया वाली पढ़ाई फ्री ऑफ कॉस्ट इसी चैनल पर हर सब्जेक्ट की। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके चेक कर लेना, आपको सारे वीडियोस अरेंज मिल जाएंगे अच्छे से प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में, subject wise and class wise and chapter wise also.
और हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स जो क्लास 6 से क्लास 12 तक की किसी भी क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं और चाहते हैं कि उनको बेस्ट वाली क्वालिटी एजुकेशन मिले, चाहे अपने दिल्ली बोर्ड के हों, बिहार बोर्ड, यूपी, एमपी, राजस्थान, ये 5 स्टेट बोर्ड्स के बच्चों को हम हमारे हिंदी मीडियम चैनल यानी magnet brains Hindi medium YouTube channel पर पढ़ाते हैं। हमारी पूरी एक टीम अलग काम कर रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पर भी क्वालिटी एजुकेशन हिंदी मीडियम वाले बच्चों को प्रोवाइड करी जा रही है। साथ ही साथ अगर हम नोट्स की बात कर लें तो आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन को चेकआउट कर सकते हो। वेबसाइट है www.magnetbrains.com। Application Google Play Store से इंस्टॉल की जा सकती है। क्लास 6 से class 12 English medium all subjects, Hindi medium all subjects के एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में ई नोट्स हमारे पास अवेलेबल है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। जल्दी से मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.